इसे दो युवक नीचे कूद गए दिल्ली में मौझून है आप तक हर एक अपडेट पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं ये देखिए वो तस्वीर पुलिस की चेम याँ पर सुरक्षा को देखते हुए पहुची और हिरासत में दोनों को ले लिया गया है ये दो अलग अलग घटनाओं की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं ये अलग घटना की तस्वीर है देखिए ज़रा तो गेट के बार की ये तस्वीरे लोगसभा की सुरक्षा में चूक का इमामला दो अलग अलग तस्वीरे सामने आ रही है पहली वो तस्वीर जब युवक ग्यालरी से अंदर कूट जाता है और सेंध लगाता है लोकसभा की कारेवाही को स्थगित कर दिया जाता है दो बज़े तक के लिए और ये दूसरी तस्वीरे आप देख रहे हैं तो ये बड़ी घटनाय सामने निकल कर आ रही है तमाम इस अवाल भी अब खड़े हो रहे हैं तो ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं पलपल का अपडेट पहुचाने की खोशित 2001 में इसी दिन संसत पर हमला हुआ था 13 दिसंबर 2001 को संसत में विंटर सेशन चल रहा था मैला आरक्षन बिल पर हंगामे के बाद संसत को स्थगित कर दिया गया था करीब साड़े 11 बजे उप राश्वपती के सिक्योरिटी गार्ड उनके बाहर आने का इंतिजार कर रहे थे और तभी सफेद में सवार पार चातंग की घुस्ते हैं और एक बड़ा हमला वहां पर होता है आज मुन तिथी मनाई जा रहे थी और इसी पर हाल 13 दिसंबर को बड़ी घटना हुई दो तस्वीरे जो बहार की गेट की तस्वीरे हैं वो पहली आप देख रहे हैं दूसरी तस्वीरे जो अंदर हुआ उसकी देख रहे हैं सदन की कारवाई में दो व्यक्ति घुश जाते हैं ये दोनों व्यक्ति विजिटर गैलरी से प्रोक दी गई है एक बार फिर से सदन की कारवाही में चूक का मामला बड़ा अपडेट ये है कि दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है जो तस्वीरे अलग लग तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां पर देखे पुलिस कर्मी किस तरीके से पकड़ते हुए नजर आ रहे है लोगों को दूसरी तस्वीरे आप देख रहे हैं जब अंदर हंगामा हो गया हलशल हो गई जब एक यवक हरा की तस्वीर में एक यवक नजर आ रहा है ये दूसरी खट्टा की तस्वीरे दो लोग यहां पर दिखाई दे रहे हैं फिलिस कर्मी पकड़ते हुए उन्हें न नजर आ रहे हैं जब लोग सभा की कारिवाई स्थागित हो गई तो सांसत बाहर निकलते हुए नजर आए उनकी प्रतिक्रिया सामने आई लोगों का कहना था कि जूते के अंदर कोई पदार था जिसमें से ग्यास निकलती हुई दिखाई दी कुछ धुआ निकलता हुए द तस्वीर दो लोगों को हिरासत में ले लिया गया है बाहर की तस्वीर आप देख रहे हैं संसद में स्प्रे लेकर ये युबक कूदा था क्या डराने की कोशिश की जा रही थी या न्यूस के लिए किया जा रहा था ये तमाम सवाल है अभी हाला कि सपष्ट नहीं हुआ है और आज एक बार फिर से ये बड़ी घटना सामने आई जहाँ पर दो लोग गैलरी से मीशे कूच जाते हैं हातों में कुछ होता है गयास उसमें से निकल रही होती है जूते के अंदर वो पदार्थ रखके आया होता है स्प्रे हात में होता है और ये बड़ा अप्रश्न ख पैदा हो गई थी दो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं ये देखे एक और तस्वीर आपर सामने नजर आ रही है ये कुछ तस्वीर सामने आई ये आप देख रहे होंगे धुआ उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है तो जो पधार्त लेकर यूबक आया था जो स्प्रे था दराने की कोशुश की जा रही थी क्या उसका मकसद था क्या मोटिफ था ये तमाम सवाल अब खड़े हो रहे हैं फिलाल टीवी स्क्रीन पर कुछ तस्वीर आप देख रहे हैं जो सामने आ चुकी हैं वो स्प्रे जिसको स्प्रे करने के बाद धुआ निकला उसके बाद की के तस्वीर आप देख रहे हैं अब यह जांच का विसाय है आगे चलके अभी तो पता ही नहीं कौन लोग है किसने पास बनवाया क्या हुआ यह नहीं मालूम पड़ा है हम लोग तो राजसवा में थे हम लोगों तो यहां आया तब लोगों ने पूछा लखनों से ठीक है अच्छा तो देखिए अब तमाम सांसदों की जो बयान है और प्रतिक्रियां सामने आने लगी है और फिर सांसद जो है वहां से अपने आपको उनकंफर्टेबल फील करते हुए बाहर की तर भागे कुछ सांसदों ने हिम्मत जुटाई और उन्होंने कर्मियों का हैंडोबर किया तो आज 13 तारीक वह तारीक जिस दिन संसद में हमले की बरसी मनाई जाती है सुबह से ओकार्टरम पुराने संसद भौन के पास चल भी रहा था आप देखिए यह पुराना संसद भौन है ठीक सामने हमारे जिस पर लारता तरंगा दिखाई देत क्योंकि सबसे पहले आपको बताऊं मैं कि यहां से एंट्री के दो गेट्स हैं आईए जरा हम आपको आपको एंट्री गेट्स समझाते हैं कि किस तरह से यहां पर आज की तारीक में एंट्री होती है और इस एंट्री के जरिये जो है किस तरह से लोग यहां पर जाते हैं य ये देखिए ये स्वागत कार्याले आपको दिखाई दे रहा है ये ठीक सामने हमारे आप देख रहा है रिसेप्शन यहां से दरसल लोगों के अंदर जाने और फर्स्ट आप देखिए कि विश्टर पास के साथ साथ एंट्री का एंट्री के शुरुआत होती है पहली फ्रिस होती है दूसरी फ्रिस्किंग होने के बाद आप देखिए कि वह जाते हैं आई एक और नजार आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहां पर दरसल गैस मौझूद है और आप थोड़ा सा जगह हम को देंगे एक मिनट के लिए ये देखिए ये देखिए वह गैस जिसका इस्त इस तरह के आप दिखा रहा है यहां पर अपर आपको दिखा रहा है किस तरह के गैस का इस्ते का इस्तिमाल यह रखा हुआ यहां पर है इस तरह के एविडिन्स के साथ छेड़ा अगर कोई कर रहा है तो जाहिर तो पर आप देखिए कि अपने आप में देखिए कि जो यहां पर घटना करम हुआ है सुरच्छा में चूप हुई है उसका नजर हम आपको दिखा रहे हैं हलो हलो आज की घटना कई सवाल खड़े करती है सुरक्षा में चूक हुई है लेकिन इतनी बड़ी चूक हुई क्यों जब गैस स्प्रे की गए तो जो संसद भवन में संसद मौचूद थे वो अनकमफिटेबल खुद को महसूस करने लगे और वो इधर उधर भागते नजर आए तो ये दो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं संसद के अंदर स्प्रे किया गया था वो कुछ तस्वीरे भी सामने आने लगी है डराने के ले किया गया था किस मकसद से किया गया था अलाकि ये अब इस पश्टन नहीं हो पाया है ये दो तस्वीरे टीवी स्क्रीन्स पर आप देख रहे हैं हमारे समवाद दाता राजधानी दिली से पलपल का अपडेट आप तक पहुचा आने की ये रेखे वो तस्वीरे बात के तस्वीर जब स्प्रे हुआ तो कैसा महौल वहाँ पर देखने को मिल रहा था अंदर स्प्रेज अप किया गया तो धुआ उड़ता हुआ नजर आया कुछ गैस फॉर्म में उड़ता हुआ दिखाई दिया अंकमफरेबल सांसत महसूस करने लगे अब ये क्या पदार्थ था क्यो इसका अस्तमाल किया गया क्या ये जादा घातक हो सकता था क्या ये सिर्फ डराने की कोशिश थी क्या मकसत था ये तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं लेकिन फिलाल इनकी भी जात की जाएगी क्योंकि बेहदी बड़ा मामला है लोग सभा की कारवाई चल रही थी लेकिन बीच में दो युवक सेंद लगा देते हैं और उसके बाद एक पदार्थ का इस्तमाल किया जाता है जिससे स्प्रे किया जाता है क्या है ये पदार्थ वो तस्वीरे भी हमारे संबाद दाता राजधानी दिली से आप तक पहुचा रहे थे वो तस्वीर जिसस्प्धार्थ से स्प्रे किया गया है अला कि पुलिस कर्मी ने अब उसको अपने कभजे में ले लिया है और आगे की जाच की जाएगी दोनों आरोपियों को हिरास्त में ले लिया गया है ये दो तस्वीरे आप देख रहे हैं दूसरी तस्वीर आप देखेंगे